Hello, Good Morning Students, Today we will do Chapter Number 6, that is Comparing Number Rules for Comparison, Comparing करेंगे बिटा हम 1-Digit Number, 2-Digit Numbers and 3-Digits, 3-Digits Number में यह बिटा, Symbol दिया हुँ है इसके, Less Than का बिटा यह Symbol होता है, Greater Than का This and Equal To का यह Symbol होता है ठीक है बिटा, Look At This Big Fish, बिटा यह बड़ी फिश मैंने ड्रो की हुई है, ठीक है, It Is Very Very Hungry So, It Has Its Mouth Wide Open, इसका बिटा, जो Hungry Fish है, उसने अपना Mouth क्या हुआ है, Wide क्या हुआ है The Hungry Fish, Big Fish Always Eats Only The Greater Number Of Small Fish The Big Fish Is Moving Towards Five Smaller Fish, Look At The Shape Of Its Mouth We Use This Shape Is Mathematics As A Sign Aura Symbol ओके, बिटा जो यह Big Fish है, वो किसको ख़ाईगी, जादा Fish को ख ख़ाईगी जादा Fish को कंखेगी, यह कम Fish को ख़ाईगी, जादा Fish को खाईगी ठीक है अब इसमें क्या हुआ five fishes को ये इसने अपना open mouth किया है और ये five fishes को खा जाएगी ओके ये five है और ये two है अब हमें बेटा compare करना है ठीक है कि इन ठीक है अब ये five fishes है और ये two fishes है अब ये sign बेटा हमें इससे sign का पता लगाना है जिसकी तरफ open wide मलब fishes का mouth open होता है वो greater number होता है ये आपको दिखान रखना है जो बेटा मैंने example ये बताया है इसलिए आपको sign कर रिकोगनाईज कराने के लिए मैंने ये example आपको बताया है ठीक है? जहाँ open mouth होता है fish का वो हमेशा बड़ा sign होता है और ठीक है, जो इसका corner आता है यह क्या होता है, छोटे number की तरफ होता है, हमेशा यह दिखान रखना, आप जैसे, so we write 5 greater 2, we read हम इसको कैसे read करेंगे, we read it as 5 is greater than 2, suppose और इधर 2 है और इधर 5 है, तो इससे हम पेटा कैसे read करेंगे, we read it as 2 is less than 5, ओके, समझ में आगया पेटा, अब हम करेंगे पेटा देखो यह तो था 1 digit का, अब हम करेंगे 2 digit और 3 digit में हम compare करेंगे, ठीक है, compare 99 and 121, ठीक है, the number with 3 digit is greater than the number with 2 digit, ओके, अब यह तो बेटा अपनको clear ही पता चल रहा है, जो 3 digit के number होते हैं, वो तो greater होता ही है, compare 2 digit से, ठीक है, तो इसमें से कौन सा बड़ा होगा, 121 होगा, तो इसकी तरफ अपना क्या होगा, open mouth, जैसे fish का कैसे था बेटा, open mouth होथा न, उसकी तरफ अमारा greater than number होगा, ठीक है, so, we read it as 99 is less than 121, ओके बटा समझ में आ गया, अब हम आपको कराएंगे, देखिए, यह number दिया हुआ है, 492 और 520, टू नंबर्स दिया हुआ है, बटा, यह जो कर जोनी का है, और यह जो कर लिवर का है, ठीक है, सबसे पहले हमें कैसे compare करना है, बटा, देखो, 100, 10s, or 1s, first compare, 100 place digit of given number, जो हमें given number दो है, सबसे पहले हमें क्या करना है, बटा, 100 place को compare करना है, इन में से देखो, बटा, which is the greater number and which is the small number, 5 is the greater number ना, तो क्या होगा, बटा, 4 and 5 है, तो क्या होगा, बटा, 4 is less than 5, 5, okay, it means, जोकर जोनी number is lesser, less, and जोकर लिवर number is greater, तो कौन सा होगा, बटा, ये, देखो, 400 आई, सी सा हमें पता चल गया है, ये 4, किस से, 5 से, छोटा है, 492 and 520 नमबर ती होगा, तो क्या होजाएगा, हम इसको कैसे रीड करेंगे, 492 less than 520, ओके बटा, 520, अब देखे इसके rule number, rule number 2 देखे बटा, dog jacky and the dog tommy, dog jacky के how many number, 269, and dog tommy के कितने number है, बटा, 241, ओके, अब ये numbers दिये होगे, बटा, अब हमें इनमें compare करना है, ठीक है, the hundred place of given number are same, देखो, hundred numbers क्या हुआ है, given number जो हमें number दिया हुआ है, इनमें hundred place, बटा, same है, ठीक है, अब ये भी two है, ये भी two hundred है, ये भी two hundred है, here, the digit at the hundred place are same, ओके, then compare the digit at the tenth place, अब हम tenth place को देखेंगे, बटा, tenth place में क्या है, six है, और four है, ठीक है, अब इन दोनों में से कौन सा बड़ा है, कौन सा छोटा है, six is greater than four, ठीक है, six is greater than four, अब बटा, आपको पता चल गया है, six बड़ा है, six किस-किस नंबर में है, 269 में है और ये four इसमें है, तो कौन सा बड़ा हुआ, बटा, so, 269 is greater than 241, ओके, next देखें, बटा, rule third, cat Lucy के पाद, बटा, how many number, 625, and cat pussy, 628, ये हमें बटा, two numbers दिये हुआ है, three digits number के, इसे हमें compare करना है, both, both the numbers are the three digits number, okay, three digits number दिये हुआ है दोनो, if both hundred place are, and tens place of given number are the same, अब इसके बटा क्या है, जो hundreds दिये हुआ है, hundreds place में जो number दिये हुआ है, ठीक है, ये भी six है, ये भी six है, and tens place पर क्या है, two, two है, तो ये भी क्या हुआ है, जो number दिये हुआ है, उनमें hundreds place same है, tens place same है, but, once place different है, ठीक है, अब हमें क्या करना, then compare once place digit, जो हमें once place का, इसका हमें compare करना है, पहले क्या है, पटा, five है, and eight है, अब क्या है, five is less than eight, ठीक है, five number छोटा है, किस से, eight से, तो क्या आ जाएगा पटा, so, it means cat, cat, lucy number is lesser, and cat, pussy number is the greater, it means, मतलब जो, cat, ठीक है, अब हमें क्या है, जो, जो बड़ा number होता है, बड़ा number कौन सा है, हमने पहले भी बेटा मैं आपको बता चुकी हूँ, जिसका मुह वाइड होता है, हाना, उसकी तरफ हम, फिश का जैसे, मुह वाइड होता है, इसी तरह से, अपनको यह वाला sign, बड़े की तरफ लगाना है, और जो इसका corner आता है, यह छोटी की तरफ आता है, हमेशे, यह हमेशे दिहान रखना, अब हमने इन दोनों का compare किया है, तो क्या है बटा, 8 बड़ा है, 5 से, 5 छोटा है, 8 से, ठीक है, अब हमेशे देखना है, इनके क्या है बटा, 100th place same है, 10th place same है, 1th place different है, तो हमने इन दोनों में compare किया है, यह 5 है, यह 8 है, So, 625 is less than 628, ओके बटा, समझ में आ गया, अब next देखे बटा, rule 4, डोल मेरी and the डोल बार्भी, इनके numbers दिये हुँ है बटा, 465 and 465, ओके, 4 and, देखो, once 10th 100 है, अपनों पता चल गए, 100th place are same, 10th place are same, and once place are same, तो क्या हुआ बटा, if 100th place, 10th place and once place of given number are the same, it means, डोल मेरी number is same as डोल बार्भी number, as डोल बार्भी number, तो क्या है के बटा, दोनों के same है, देखो, 100th place, same है, 10th place, 66, same है, 5, and once place, में कौन सा number है, 5, once place में हैं कौन सा number है, 5, तो ये दोनों same है बटा, ये सारे, तो 600, 465, इक्वल, 465, तो दोनों क्या हो गए बेटा, ये same हो गए, अब आपको समझ में आ गए बेटा, अब देखो, अब हुमें करना है compare number, put the correct symbols, greater than, lesser than, and the equal, in the placeholders, अब ये numbers दी हुआ है, अब हमें सबसे पहले बेटा, क्या देखना है, 14, and 10 numbers दी हुआ है, इन में से सबसे बड़ा number कौन सा है, अब देखो, इसका 10th place सेम है बेटा, ठीक है, once place क्या है, ये 0 है, और ये 4 है, तो कौन सा, 0 बड़ा है या 4 बड़ा है बेटा, 4 बड़ा है न, तो किस तरह हुआ है का बेटा, फिश का mouth कैसे था, open, किस की तरफ, greater number की तरफ, ठीक है, बड़े number की तरफ, फिश का mouth हमेशा open रहता है, तो ये अपको धियान रखना है, open जो sign है, ये हमें बड़े number की तरफ करना है, ठीक है, समझ में आ गया है, अब यहाँ देखे बड़ा, question number second देखिए, ओके बड़े, question number second, अब हमें क्या करना है, compare 265 and 50, इन दोनों numbers में compare करना है, but the number with 3 digits is greater than the number with 2 digits, ओके बड़े, ये clear है, कि देखो जो 3 digit number होता है, वो 2 digit number से हमेशा बड़ा होता है, देखो इसमें 2 digit है और इसमें 3 digit है, तो कौन सा बड़ा हुआ है इन दोनों numbers में बड़ा, 265 is greater than 50, ओके, अब देखिए, अब question third देखिए बड़ा, compare, 495 and 3995, अब हमें इन दोनों में compare करना है, ठीक है, सबसे पहले हम क्या करेंगे बेटा, 100th place को देखेंगे, ठीक है, 100th place को क्या है बेटा देखो, यह 4 है, और यह 3 है, ठीक है, बोट दा number are 3 digit numbers, दा number having more 100 is greater and having less 100 is smaller, ठीक है, अब देखिए, यह क्या है बेटा, 495 है, और यह क्या है, 300, 395 है, अब हमें इन दोनों numbers में compare करना है, देखिए बेटा, यह 100th place है, ठीक है, अब 100th place में, यह 4 है, और यह 3 है, अब आपको इन दोनों में से देखना है, कौन सा बड़ा number है, which is the greater number, 4 ना, तो यह क्या जाएगा, बेटा, 4 की तरफ हो जाएगा, सबसे पहले हमें 100th place से ही पता चल गया, कि कौन सा number बड़ा है, 4 ना बड़ा है ना बेटा, which is the greater number, 4 is the greater number, so, 495 is greater than 395, ओके, 495 is greater than 395, अब बेटा यह देखिए, अब हमें compare करना है, 900 और 400 numbers में compare करना है, सबसे पहले हम बेटा क्या करेंगे, 100th place को देखेंगे, compare the 100th place, 100th place में क्या है बेटा, यह जाएसे देखिए, 900 and 400, ठीक है, अब इन numbers में compare करना है, देखिए, 9 and 4, अब बेटा देखिए, यहां देखो, 9 बड़ा है, यह 4 बड़ा है, 9 is the greater than 4, तो कौन सा sign करना है, open mouth वाला, open mouth जिसकी side हो, वो हमेशा बड़ा number होता है, ठीक है, अब हमें पता चल गया, पेटा, 100th place से हमें पता चल गया, तो which is the greater number, 900 is the greater number, 400, ओके, यह पेटा आपको homework में करना है, book और notebook दोनों में करना है, नेक्श देखे पेटा, write the greatest number in the center, यह हमें center में greatest number लिखना है, and smallest number in the leaf of the flower, write the greatest number in the, जो given number दिया हुआ है, इन numbers में से, जो बड़ा number है, उसको हमें center में लिखना है, और छोटे number को हमें leaf में लिखना है, देखो पेटा, सबसे पहले हम क्या देखेंगे, 10th place को देखेंगे, अब 10th place में देखो पेटा, यह numbers दिया हुआ हमें, 52, 25, 63, and 96, and 41, अब हमें सबसे पहले क्या देखना है, यह क्या है, सबसे greatest number को, इन में से पेटा 10th place को देखेंगे, सबसे बड़ा number कौन सा, इसमें देखो, 5, सबसे 2, 6, 9, इन में सबसे बड़ा number कौन सा है, बिटा, 9, 9 है ना देखो, यह 5 है, 2 है, 6 है, 9 है, 4 है, तो सबसे बड़ा number कौन सा हुआ, 9, तो यहां क्या जाएगा, 96, 96, तो 96, राइट, 96 को क्या लिखेंगे बिटाएग, इन दा सेंटर, अब इन में सबसे बड़ा number देखना है, सबसे बड़ा number में देखिए, अब भी भी है बिटा, हमें 10th place को देखना है, देखो, 5 है, 2 है, 6 है, 9 है, 4 है, तो देखो, लीको इन मेंसे सबसे छोटा नंबर कौन सा है दू है सबसे चोटा नंबर तो कौन सा नंबर हो गए ये सबसे smaller number smaller number को हमें कहा लिखना है 25 बैदा आप descending descending order तो जानते हूंगे इन यह सबसे पहले आप ऐसा भी कर सकते हैं इन numbers को पहले आप ascending order में लिखेंगे और फिर आप इनको descending order में लिखेंगे तो ascending order में क्या आता है सबसे पहले देखो बिटा आप ऐसे भी कर सकते हैं जैसे ascending order में अपन पहले इसको लिखते हैं ascending order में क्या आता है बिटा सबसे छोटा नंबर आता है अब देखेंगे 52, 25, 63, 96, 41 तो इन मैं से आपको counting आती है बिटा तो सबसे छोटा नंबर कौन सा आएगा 25, उसके बाद में क्या है कौन सा नंबर आएगा बिटा 41, उसके बाद में 52 उसके बाद में क्या है बिटा 63 और उसके बाद में 96 अब हमें ये पता चल गए जो सबसे smaller number है सबसे चोटा number हमें क्या लिखना है लीफ में लिखना है और सबसे लास्ट वाला number जो सबसे बड़ा number है वो हमें center में लिखना है ठीक है आप दोनों उसे भी कर सकते हैं 10th place देखकर भी आप कर सकते हैं और ascending order से भी इसको अरेंज करना है ascending order में तो बिल्कुल आपको clear समझ में आजाएगा अगर आप बिटा ascending order में अरेंज करके लिखेंगे ना तो बहुत अच्छे से समाझ में आएगा और आपकी मिस्टेक भी नहीं होगी कि अब देखें कोशन सेकेंड देखें बिटा 10, 30, 50, 11, 20 अब देखें इसमें से हमें सबसे पहले देखना है सबसे छोटा नंबर कौन सा है पहले हम इन सब के 10th place को देखेंगे बिटा 1, 3, 5, 1, 2 अब देखें अब इन दोनों में compare करेंगे चीक है यह तो इनका same है बिटा ठीक है लेकिन इनका once place क्या है यह 0 है और यह 1 है तो क्या जाएगा सबसे छोटा 10 उसके बाद में हम देखेंगे 10 से बड़ा कौन सा है बिटा 1 है 11 और उससे बड़ा कौन सा होगा बिटा 20 आजाएगा उससे बड़ा 30 उससे बड़ा 50 अब देखो which is the smaller number सबसे छोटा नंबर क्या आया 10 तो स्मोलर नंबर को हमें क्या लिखना है लीव में लिखना है और ग्रेटर नंबर क्या आया बिटा 50 तो ग्रेटर नंबर को हम यह लिखेंगे सेंटर में है ओके अब नेक्स्ट देखिए बटा बड़ा है सबसे पहले हम 10th place को देखेंगे यह 2 है 8 है 6 है 7 है 4 अब देखो 10th place में देखो पीटर सबसे छोटा नंबर कौन सा आया 2 ठीक है तो क्या जाएगा है यहापर 22 उसके बाद में इससे बड़ा नंबर कौनसा आया 4 तो क्या जाएगा 40-4 अब इससे बड़ा नमबर 77 और इससे बड़ा नमबर 88 तो हम क्या लिखेंगे पिटा 22 राइट इन लीव एंड 88 नमबर इन दा सेंटर ओके समझ में आगे पिटा अब आपको ये जो और questions हैं पिटा ये आपको book में homework में करना है ठीक है अब यहीं करना हैं यह classwork के बिटा आपका यह मैं आपको करा चुकी हूं और यह homework है यह आपको पिटा notebook में भी करना है और बुक में भी करना है और आपको अपने notebook में chapter का name लिखना है date डालनी है और बहुत सुंदर सुंदर से आपको work करना और बेटा जो homework है वो आप मेरे personal number पर मुझे send करेंगे ओके बेटा, thank you